नमस्कार, Dwivedi Ji Ka Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आजकल खासकर मेथी का सीज़न आ गया है, तो हम आज मेथी का पराठा बनाएंगे और वो भी मसाला पराठा बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने कुछ मेथी लिया है जिसे हम अच्छी तरह से धुल के साफ कर लिए हैं और जो उनका मुलायम वाला पत्ता था उन्हें हम निकाल लिए हैं और जो टाइट डंठल था उन्हें हम फेंक दिए हैं। अब आइए हम इन्हें बारीक काट लेते हैं। इससे पहले कि आप मेरे चैनल पे पहले बार आए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल बटन को क्लिक कर दें ताकि आने वाली सारी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और हाँ, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बारीक हमने मेथी को काट लिया है और इसमें हम लिए हैं एक कप गेहूं के आटा, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे लिए हैं एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्चा पाउडर है, स्वाद अनुसार नमक है और यहाँ पे लिए हैं आधा चम्मच अजवाइन है और जितना अजवाइन उतना ही जीरा है। तो जीरा और अजवाइन ज़रूर आप डालें, खासकर पेट के लिए फ़ायदा होता है और स्वाद भी बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम अपने हथेली पे जीरे को मसल दे रहे हैं, उसके बाद इन्हें हम डाल दे रहे हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा फ्लेवर आने के लिए ताज़ी हरी धनिया है, आपके पास हो तो डालें वरना कोई बात नहीं है। खैर आजकल तो मौसम बहुत अच्छा है, मार्केट में हरी हरी धनिया या हरी सब्जियां खूब गिरी हुई हैं, जो भी सब्जियां आप चाहें यूज कर सकते हैं। अब आइए यहाँ पे लेते हैं एक कप पानी और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करेंगे। तो ये ध्यान रहे कि पानी आप थोड़ा-थोड़ा गिराएं, नहीं तो आपका आटा जो है ढीला हो जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने आटा का डो लगा लिया है और बिल्कुल सॉफ्ट मुलायम हो गया। थोड़ा सा हाथों में हम तेल लगा करके और इन्हें रख देते हैं एक साइड। तब तक आइए हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आधा कप से थोड़ा ज़्यादा ही हमें पानी की ज़रूरत पड़ी है। अब आइए हम चटनी बनाते हैं। तो चटनी के लिए हम यहाँ पे पैन गरम है और इसमें हम एक कटोरी, छोटी कटोरी से मूंगफली लिए हैं। हम आज मूंगफली का चटनी बनाएंगे। मूंगफली हमारा भुना गया, उसके बाद उसका छिलका हम उतार दिए हैं और उसे मिक्सर में डाल दिए हैं। तो जितना ही हम मूंगफली लिए हैं उतना ही हम सूखा हुआ नारियल लिए हैं और दो से तीन लहसुन है, दो हरा मिर्चा है, स्वाद अनुसार नमक है और थोड़ा सा पानी डाले हैं। आप देख सकते हैं चटनी हमारी पीस के अच्छी तरह से तैयार हो गई है। अब आइए इनमें हम तड़का लगा देते हैं। तड़के के लिए हम पैन रखते हैं, थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे सरसों तेल। सरसों तेल का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है और इसमें डालते हैं आधा चम्मच राई है। और जैसे ही राई चटक गई इसमें हम डालेंगे चार से छः कढ़ी पत्ती। आप चाहें तो इसमें हरा मिर्चा का भी तड़का लगा सकते हैं, बारीक काट के इस तड़के में डाल दें। अब आइए तड़का हो गया मेरा। अब चलिए शुरू करते हैं हम पराठा बनाना। तो यहाँ पे आटा हमारा काफ़ी मुलायम सॉफ्ट हो गया है और अब हम इनका लोइया काटेंगे। तो थोड़ा सा इसमें रखते हैं सूखा आटा और इनका हम थोड़ा सा मसल कर बराबर बराबर में दो लोई हम काट लेते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं। छोटा या बड़ा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये मसाला पराठा है तो बड़ी स्वादिष्ट लगता है। एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो चलिए इन्हें हम एक रोटी का आकार दे दिए हैं और इनको भी हम इसी तरह से बेल लेते हैं। अब दोनों जो है हमारा एक बराबर हो गया है। तो आइए अब हाथों पे हम घी लगा के और बीच में हम अच्छी तरह से घी लगा देते हैं। अब दोनों को एक बराबर में इस तरह से नीचे ऊपर करके हम हल्का हल्का जो है दबा देते हैं और थोड़ा सा आटा लगाते हैं और इसके बाद इनको हम हल्के बेलन से, बिल्कुल हल्के बेलन से इन्हें हम बेल लेंगे इस तरह से, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे तवा हमारा गरम है और इस पे हम पराठा सेकने के लिए डाल दिए हैं। अब थोड़ा सा जैसे ही सिक जा आप पलट दें इन्हें और इसके बाद इन पे घी या तेल जो भी आपके पास उपलब्ध है आप यूज करें। वैसे सर्द के मौसम में घी का उपयोग ज़्यादा करना चाहिए।
अब आइए ठीक दूसरे तरफ भी इसी तरह से हम लगा देते हैं। और मीडियम हल्की आंच पे आप इन्हें बनाएं। जब भी बनाएं तो गैस का फ्लेम थोड़ा थोड़ा सा हाई ना करें, मीडियम आंच पे आप इन्हें सेकें। अब इन्हें हम एक पलटे के मदद से अच्छी तरह से दबाते हुए हम सेक लेंगे ताकि चारों तरफ से हमारा पराठा जो है अच्छी तरह से सेक जाए। अब आप देख सकते हैं सेक गया मेरा पराठा। तो चलिए इन्हें हम निकाल लेते हैं। और सारा पराठा हमने इसी तरह से बना लिया है। और इसका आप देखिए परतों परत कैसे निकल रहा है, ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल आराम से इस तरह आप देख सकते हैं। और अपने बच्चों को टिफ़िन में या पति के टिफ़िन में आप इसे दे सकते हैं। बहुत सॉफ्ट मुलायम पराठा हमारा बनके तैयार हुआ है। तो इसी तरह से हम सारा पराठा अलग-अलग कर देते हैं और इसका हम बना लेते हैं इस तरह से रोल, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब इन्हें हम इसी तरह से रोल तैयार कर लेते हैं। अब आप देख सकते हैं पराठा हमारा बन के तैयार है चटनी के साथ। और सब्जी से खाएं या चटनी से खाएं, बहुत लजीज है। तो।